रविवार को देश को नई संसद मिल गई करने का काम किया है ऐसे में सवाल उठ रहा है कि क्या देश के विपक्षी पार्टियों को ये डर था कि बीजेपी और पिये मोदी को इसका फाइदा दोजार चौबीस के लोग सभा चुनावों में मिलेगा आखिर कैसे बताते हैं आपको नई संसद भवन के उधगाटन समारों के जरिए पिये मोदी ने महराष्ट्र और तमलनाडू के लिए एक बड़ा सियासी पिछ तयार कर दिया समारों में तमलनाडू के मठों से अधिनम्प शामिल हुए वैदिक मंत्रों चार के जरिए तमल के विरासत सेंगोल की अध्यक्ष के कुरसी के बकल में स्थापना की गई इसके जरिए प्रधान मंत्री मोदी ने तमलनाडू के लोगों से सीधा जोडने की कोशश की इसके साथ ही 23 मई को वीर सावरकर की जैनती भी है वीर सावरकर से मराठी जनता जोड़ी हुई है पिछे कुछ समय से कॉंग्रिस ने वीर सावरकर पर कई तरह की सवाल खड़े किये कॉंग्रिस के साथ गटबंधन में शामल शिविसेना उत्रफठाकरे और न्सीपी को भी इसका विरोध करना पड़ा अब पिएमोदी ने वीर सावरकर की जैनती के दिन देश के नए संसत भवन का उधखाटन कर महराष्ट के लोगों के दिलों में भी जगा बनाने की कोशिश की नया संसत भवन सेंट्रल इस्टा प्रोजेक्ट के तहट तयार हुआ है कम समय में देश के खोफसूरत संसत भवन मनकर तयार हो गया पिएमोदी ने पिछने 9 साल के अंदर कई विकास योजनाय शुरू कियों और उसका उधखाटन भी किया है नय संसत भवन के उधखाटन के साथ पिएमोदी ने 2424 की आम चुनाओं से पहले ये संदेश दिया है कि उन्होंने देश के विकास को लेकर जो जो बाते कहीं हैं वो करके दिखाया है और वो राष्ट्री और अंतराष्ट्री स्तरपर देश के विकास की नई पटकता लिख रहे हैं ऐसे में पिएमोदी ने नय संसत भवन के उधगाटन एक साथ कई निशाने साथ है जिसका फायदा भगवादल को आगामी चुनाओं में मिल सकता है तमिलाडू और महराष्ट्र के अलावा पियमोदी ने राजस्थान और उतरप्रदेश को भी जोड़ा पियमोदी ने कहा कि लोगसभा का आंतरिक हिस्सा राष्ट्री पक्षी मोर राष्ट्री पुष्प राजसभा का कमल और संसत के प्रांगड में राष्ट्री का मोदी ही दिख रहे है और भी वीडियो देखने के लिए चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं